हेलो गाइज, आशा करता हूँ आप लोग बहुत सही होंगे। आज के इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि एज ए Optometrist आप कैसे abroad मूव कर सकते हो। आप अगर आप एक Optometrist हो, आपको abroad मूव करने के लिए क्या-क्या करनी पड़ेगी, ये इस वाले वीडियो में आप लोगों को डिटेल में मैं आप लोगों को समझाऊँगा, ठीक है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, मेरा नाम है Ainul, मैं रहता हूँ लंदन में। मैं यूके और abroad के बारे में जॉब रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन रिलेटेड वीडियोज वगैरह बनाता हूँ। मैंने काफी सारे वीडियोज बना रखे हैं, आपको अगर अच्छा लगता है तो आप जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। अगर आप एक Optometrist हो और आपको यूके मूव करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, जीओसी की वेबसाइट में जाना है, जनरल ऑप्टिकल काउंसिल। इनकी वेबसाइट में जाके डिग्री की रिकॉग्निशन के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग डिटेल वीडियो आपको मेरे चैनल में मिल जाएगा। आ, उसके बाद अभी बात करते हैं आयरलैंड की। अगर आपको आयरलैंड मूव करना है, आयरलैंड की जो रेगुलेटरी एजेंसी है उसका नाम है कोरू। आपको कोरू की वेबसाइट में जाना है, Optometrist रजिस्ट्रेशन डालना है, उधर आएगा इंटरनेशनल एप्लीकेंट। इंटरनेशनल एप्लीकेंट में आपको डिग्री रिकॉग्निशन के लिए अप्लाई करना है। अगर आपकी डिग्री रिकॉग्नाइज होता है फिर आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। उसके बाद अभी बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। अगर आपको ऑस्ट्रेलिया मूव करना है एज ए Optometrist तो आपको एपरा की रजिस्ट्रेशन या लाइसेंस ऑब्टेन करनी पड़ेगी। एपरा क्या होता है? एपरा होता है Australian health practitioner regulatory agency. ये क्या करता है, ये जो हेल्थ केयर प्रोफेशन है, nurse, radiographer, doctor, paramedical staff, सबको रिकॉग्नाइज करते हैं, लाइसेंस देते हैं और वहां पे जॉब करने के लिए आ, मतलब एलिजिबल एलिजिबिलिटी देते हैं। सो एपरा का थोड़ा सा अलग है इनकी यूरोप की कंपैरिजन में। वहां पे एक छोटा सा एग्जाम होता है ऑस्ट्रेलिया में, वो एग्जाम आपको देना पड़ेगा। नॉलेज टेस्ट या स्किल टेस्ट कह लो या इमिग्रेशन टेस्ट कह लो, ये एक एग्जाम होती है, उसमें आपको पास करनी होगी, उसके बाद आपको लाइसेंस मिल जाएगा, ठीक है। हर एक कंट्री का अलग अलग आईएलटीएस की रिक्वायरमेंट है, इंग्लिश स्पीकिंग की रिक्वायरमेंट है। जैसे यूके में यूके में कभी कभार वो लोग आपको बिना आईएलटीएस के भी एक्सेप्ट करेंगे, आयरलैंड में बिना आईएलटीएस के एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में आपको आईएलटीएस देना ही पड़ेगा। तो अगर आपका इंग्लिश स्पीकिंग अच्छा है और आपके पास अच्छा कम्युनिकेशन स्किल है तो मैं कहूंगा कि आप आईएलटीएस क्लियर कर लो। बारह से चौदह हजार रुपये लगते हैं, आपकी एक हेडेक खत्म हो जाएगी कि कौन दे रहा है कौन नहीं दे रहा है, तो ये आपके लिए एडवांटेज रहेगा। दूसरी बात, डॉक्यूमेंटेशन, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। देखो, सबसे पहले जो मेरे हिसाब से चार पांच डॉक्यूमेंट है जो बहुत ही वाइटल है। सबसे पहले आपका पासपोर्ट, उसके बाद आपको चाहिए आपकी जो डिग्री, डिग्री की ट्रांसक्रिप्ट, उसके बाद आपकी डिग्री की जो सिलेबस, वो सिलेबस पूरा प्रॉपर, हर एक एजेंसीज के अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं, उनमें से आपको डाउनलोड करके फॉर्मेट को फिल करा के प्रिंसिपल से साइन करा के लाना है। डिग्री हो गया आपका, ट्रांसक्रिप्ट हो गया आपका, सिलेबस हो गया, उसके बाद आपकी एक्सपीरियंस, आप जहां पे भी काम कर रहे हो उस उस जगह से आपकी एक एक्सपीरियंस, स्टिल वर्किंग सर्टिफिकेट या एक्सपीरियंस आपको लेना है। उसके बाद आपकी आती है कुछ जगहों पे आपके एड्रेस प्रूफ पूछा जाता है तो आप बैंक स्टेटमेंट को लगा सकते हो एड्रेस प्रूफ के हिसाब से, या आपकी जो इंडियन आईडी कार्ड्स होते हैं वो लगा सकते हो। ध्यान रखना कि आपकी एड्रेस और नाम वगैरह सारा हर डॉक्यूमेंट में सही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट एक चाहिए होता है, जो आप पासपोर्ट ऑफिस के थ्रू अप्लाई करोगे तो पाँच सौ रुपये लगते हैं, वो आप, आपको एक महीने में के अंदर अंदर आपके घर पे आ जाता है। ये चार पाँच डॉक्यूमेंट है, बहुत ही वाइटल है, ये हर एक रजिस्ट्रेशन के लिए वो लोग चाहिए होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से वो है आपकी सिलेबस। आप सिलेबस को अच्छे से अच्छे से एक्सप्लेन करो, आपने क्या पढ़ाई करी है पूरा थ्रू आउट आपकी बीएससी, एमएससी और डिप्लोमा में, उसी की बेसिस पे आपकी डिग्री की रिकॉग्निशन मिलती है। एक बार आपका डिग्री की रिकॉग्निशन मिल जाती है तो फिर आपकी सारी चीजें सही होता है, जैसे एक्सपीरियंस, डिग्री, मार्कशीट, सर्टिफिकेट, ये सारी चीजें किसी का भी फेक नहीं होता। और गड़बड़ उसी जगह पे होता है सिलेबस पे। लोग सिलेबस पे ही मिस्टेक सबसे ज्यादा करते हैं और सिलेबस पे ही रुकते हैं। तो सिलेबस को अच्छे से अच्छे बनाना। सिलेबस कैसे बनाना है, मैंने भी इसके बारे में भी एक सैंपल वीडियो बना रखा है, आप जाके मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। और जितने भी कंट्रीज के मैंने नाम बताया अभी, सबकी जो रजिस्ट्रेशन बॉडीज है उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियोस बना रखा है। मेरे चैनल को अगर आप थोड़ा सा विजिट करोगे तो सारी चीजें मिल जाएगी आपको, ठीक है। उसके बाद आते हैं कि जॉब कैसे सर्च करना होता है और इंटरव्यूज कैसे देनी होती है। देखो, अगर आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाता है, रजिस्ट्रेशन मिलने के बाद आप ऑनलाइन जॉब सर्च कर सकते हो। सबसे पहले लिंक्डइन, ये सारे कंट्रीज जितने भी कंट्रीज के मैंने बताया, लिंक्डइन ये सारे कंट्रीज बहुत अच्छे से एक्टिवली चलाते हैं। सारे एचआर प्रोफेशनल लिंक्डइन पे आपको मिल जाएँगे। आप जो भी पोस्ट करते हैं वो लोग और वहाँ पे रहते भी है, तो आप सीधा उनके साथ कनेक्ट करके आप उनसे बात भी कर सकते हो या कंपनी की प्रोफाइल भी चेक कर सकते हो, कंपनी की वेबसाइट की लिंक भी दिया होता है। दूसरी दूसरी चीज है कि इंडीड, इंडीड एक अच्छा वेबसाइट है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, आ, हर एक कंट्रीज में आपको मिल जाएगा। उसके बाद जैसे यूके की बात करें तो यूके में एनएचएस एक वेबसाइट है, इनकी वेबसाइट में, एनएचएस की वेबसाइट में सारे जॉब पोस्ट होते हैं। तो और ऑस्ट्रेलिया में जैसे ग्लासडोर है, सिक डॉट कॉम है, रीड डॉट कॉम है, बहुत सारे वेबसाइट्स आपको मिल जाएँगे जहां पे ये सारे जॉब पोस्टेड हो रहा है। नहीं भी हो रहा है तो आप जाके सर्च करो Optometrist जॉब इन ऑस्ट्रेलिया, वो सारा लिस्ट निकल के आएगा कौन सी कौन सी वेबसाइट्स में अवेलेबल है। इतना ज्यादा टफ नहीं है। मैक्सिमम इंटरव्यूज ऑनलाइन होता है, टीम्स में होती है, आपको फिजिकली प्रेजेंट रहने की जरूरत नहीं है। 99% ऑनलाइन ही होता है। अगर आपको कुछ एक जगह पे ऑफलाइन है तो आप दे नहीं सकते, पर वो कोई दिक्कत नहीं है, आपको ऑनलाइन एग्जाम इंटरव्यू ही होगा। इंटरव्यू कैसे देना, इंटरव्यू जैसे आपकी स्किल्स, नॉलेज और एक्सपीरियंस के ऊपर ही होगा। आपको कुछ कुछ जगह पे क्या करते हैं वो लोग, एक ईमेल में आपको एक दस क्वेश्चन का पीडीएफ भेजते, बोलते भाई ये क्वेश्चन आपको पंद्रह मिनट में आधे घंटे में सॉल्व करके ईमेल बैक करो, उसके बाद आपका हम वाइवा इंटरव्यू लेंगे। ऐसे भी होता है कुछ कुछ जगह पे, कुछ कुछ जगह पे सीधा वाइवा इंटरव्यू होती है, आपकी स्किल्स पूछा जाता है, आपका नॉलेज पूछा जाता है।
आपको क्या करना है, उस हॉस्पिटल, जिस हॉस्पिटल में आपका सीवी सिलेक्ट होता है या जिस हॉस्पिटल में आपका इंटरव्यू होने जा रहा है, उस हॉस्पिटल के बारे में अच्छे से पढ़ना है। और आपका जो कोर कॉम्पिटेंसी है ऑप्टोमेट्री में, जो चीज़ आपको अच्छी लगती है, जो चीज़ में आप बहुत अच्छा हो, वो सारी चीज़ें उनको बताओ इंटरव्यू में। और आप मतलब अपने आप को प्रिपेयर करो पूरा इंटरव्यू के लिए, अच्छे से प्रिपेयर करो। ये सारे वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल पे, अगर आप जाके चेक करोगे तो मिल जाएगा आराम से, ठीक है।